आज हम बनाएंगे विंटर स्पेशल Mixed Achar की रेसिपी, जिसमें गाजर, मूली, हरी मिर्च और अदरक और नींबू भी मैंने यूज़ किया है। ये रेसिपी इतनी टेस्टी है कि आप इसे किसी भी खाने के साथ एंजॉय कर सकते हैं, चाहे वो परांठे हो, चाहे वो दाल चावल हो। तो चलिए दोस्तों, इस शानदार सी रेसिपी की शुरुआत कर देते हैं। तो वीडियो में बने रहिएगा, आपको मज़ा आ जाएगा। तो सबसे पहले मैंने इसके लिए लिया है गाजर, मूली, हरी मिर्च, नींबू और अदरक। इन सभी को मैंने अच्छी तरह जो है पानी में साफ़ कर लिया है और साफ़ करने के बाद मैंने जो है इसके छिलके निकाल दिए हैं। अब करेंगे इनकी कटिंग। तो कटिंग के लिए मैंने सबसे पहले गाजर को लिया है और गाजर को लेने के बाद मैंने बीच में इसे काट दिया है। इसके बाद हमने इस गाजर को एक सेप देना है। तो आप देख सकते हैं मैंने किस तरीके से चक्कू में इसके सहारे इसको काट दिया है और काटने के बाद मैंने जो है इसे एक लंबा सेप दे दिया। आप देख सकते हैं वीडियो में बिल्कुल इसी तरीके से जो है आपने इसको सेप देना है। गाजर का जो है असली जो है सेप इसका लंबा ही होता है, आप देख सकते हैं मैंने काट दिया है। इसके बाद मैंने मूली को भी साफ़ करके इसको भी बीच से मैंने काट दिया है और इसको भी मैंने एक सेप दे दिया। आप देख सकते हैं बिल्कुल इसी तरीके से जो है मूली को भी हमने काट दिया है। मूली को काट दिया है इस तरीके से और इसके बाद भी मैंने इसकी सेप दे दिया है। आप देख सकते हैं बिल्कुल इसी तरीके से जो है आपने इस मूली को भी सेप दे देना है। अक्सर जो है अचार में जो है गाजर और मूली का सेप थोड़ा लंबा होता है, तो मैंने भी उसी तरीके से इनका सेप दिया। आप देख सकते हैं मैंने इनको इस तरीके से सेप दे दिया। इसके बाद मैंने जो है हरी मिर्च भी ली है और हरी मिर्च को लेने के बाद मैंने जो है चक्कू से भी इसको एक बीच में चीरा मार के इनको अलग कर दिया है। बिल्कुल इसी तरीके से आपको भी करना है। और सारी सब्जियों को भी बाकी जैसे नींबू है, नींबू का भी मैंने अपने तरीके से सेप दे दिया। आप जिस हिसाब से आप दे सकते हैं उस हिसाब से आप इसे काट सकते हैं। इसके बाद देखिए मूली भी मैंने कर दिया है, नींबू भी, हरी मिर्च भी और अदरक भी। अदरक को मैंने थोड़ा लंबा साइज़ दिया है। इसके बाद इन्हें दो घंटे के लिए मैंने धूप में सुखाने के लिए रख दिया। आप सुखाना ज़रूर है। इसके बाद करेंगे मसाला बनाने की तैयारी। तो मसाले के लिए मैंने डेढ़ चम्मच लिया राई और दो चम्मच मैंने इसमें लिया है साबुत धनिया। इसके बाद मैंने लिया है चौदह से पंद्रह काली मिर्च और इसके बाद लिया आधे चम्मच जो है मेथी दाना। इसके बाद लिया आधे चम्मच कलौंजी। कलौंजी लेने के बाद तीन चम्मच मैंने सौंफ लिया। सौंफ जो है ज़्यादा रखिएगा, टेस्ट इससे अच्छा आता है। और एक चम्मच लिया मैंने इसमें अजवाइन। अजवाइन डालने के बाद मैंने डेढ़ चम्मच के आसपास लिया इसमें पीली सरसों। इन सबको जो है मैंने रोस्ट करा है। कम से चार से पाँच मिनट तक जो है हमने इसे कम आंच में रोस्ट करना है। ध्यान रखिए इसे ज़्यादा रोस्ट ना करिए, नहीं तो ये जल जाएगा और टेस्ट जो हमारा पूरा मसाले का ख़राब हो जाएगा। चार से पाँच मिनट तक पकाने के बाद इस गैस बंद कर देंगे और गैस का बंद करने के बाद अब हम इसे करेंगे पीसने की तैयारी। तो मिक्सी जार लिया है, मिक्सी जार में मैंने इसको सब मसालों को ऐड कर दिया है और इसको थोड़ा मैंने पेस्ट को थोड़ा दरदराई रखा है। इसके बाद इसमें थोड़ा सा कलर लाने के लिए मैंने एक चम्मच में कश्मीरी लाल मिर्च डाली है। अच्छी तरह मिक्स करेंगे और मसाला जो है हमारा बिल्कुल बनके तैयार हो गया। अब करेंगे दूसरी कार्रवाई। तो इसके लिए मैंने एक कढ़ाई लिया। कढ़ाई में मैंने एक छोटा कटोरी के आसपास जो है सरसों का तेल लिया। सरसों के तेल से टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है अचार का। और आधे चम्मच मैंने इसमें डाली है हींग। हींग जरूर डालेगा, टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। जब हमारा तेल गर्म हो जाए तो इसके बाद जो हमने सब्जियां काटी थी सारी उनको इसमें डाल देंगे और डालने के बाद हमें कम से कम दस से बारह मिनट तक ही इसे कम आंच में पकाना है। तो देखिए मैं किस तरीके से इसे पका रहा हूँ। बिल्कुल कम आंच में जो है हम करछी के सहारे इसे आसानी से इधर उधर करेंगे और इसे पकाते रहेंगे। देखिए 10 से 12 मिनट तक ही हमें इसे पकाना है, इससे टेस्ट अचार का काफ़ी अच्छा आता है। इसके बाद जो है हम इसे बिल्कुल लो फ्लेम कर देंगे और लो फ्लेम करने के बाद जो हमने मसाले पीसे थे इसमें से शिफ्ट कर देंगे। तो देखिए मैंने मसाले जो है सारे शिफ्ट कर दिए हैं। मसाले शिफ्ट करने के बाद फिर करछी से इसे अच्छी तरह मिक्स करेंगे ताकि सारे मसाले जो है हमारे सब सब्जियों में अच्छी तरीके से लग जाए। जब ये अच्छी तरीके से सब में लग जाए और 10 से 12 मिनट तक पक जाए तो हमने बिल्कुल जो है गैस बंद कर देना है। गैस बंद करने के बाद ही हमने इसमें आधा चम्मच डालनी है हल्दी और हल्दी डालने के बाद फिर इसे अच्छी तरह मिक्स करना है। देखिए किस तरीके से मैंने इसको अच्छी तरह मिक्स कर दिया है। मिक्स करने के बाद हम इसे अच्छी तरह मिक्स कर देंगे और इसके बाद डालेंगे डेढ़ चम्मच नमक। नमक थोड़ा अचार में ज़्यादा ही डलता है तो नमक थोड़ा ज़्यादा ही डालिएगा। इसके बाद जो है मैंने आधे चम्मच कलौंजी डाली है और आधे चम्मच कलौंजी के बाद एक चम्मच मैंने सौंफ डाला है। कलौंजी और सौंफ को साबुत डालने से टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। तो इसे अच्छी तरह फिर मिक्स करेंगे। देखिए इस तरीके से मिक्स करने के बाद देखिए अचार देखिए हमारा किस तरीके से अच्छी तरह बन गया है। तो देखिए किस तरीके से हमारा अचार बन गया। अब इसे लंबे समय तक चलाने के लिए मैंने इसमें विनेगर भी यूज़ किया है। वाइट विनेगर मैंने इसमें कम से कम पाँच से छः चम्मच यूज़ किए हैं। इसके बाद इसे अच्छी तरह मिक्स करेंगे और मिक्स इसको अच्छी तरह मिक्स करना ताकि हमारे विनेगर जो है इसमें अच्छी तरह लग जाए। तो देखिए बिल्कुल अचार जो है हमारा बिल्कुल बनके तैयार हो गया। आप इसे दो दिन के लिए धूप में दिखा सकते हैं। तो दीजिए दोस्तों हमारे जो है खान शानदार सी रेसिपी बनके तैयार हो गई है Mixed Achar की। आप इसे परांठे हो चाहे दाल चावल हो किसी के साथ भी इंजॉय कर सकते हो। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर और चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और बेल आइकन को जरूर दबा देना ताकि आपके पास नई नई वीडियो की रेसिपी की नोटिफिकेशन आती रहे। जय हिंद और जय भारत दोस्तों।